Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं ज्योति और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि किस तरह से आप घर पर ही क्लीन अप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको gharkenuskhe से क्लीन अप करना सिखाऊंगी। बहुत ही ईजी है और बहुत ही इंस्टेंट ग्लो भी दिखाऊंगी अपने चेहरे पर। So one step by step मैं आपको दिखाऊंगी करेंगे, जिसमें मैं आपको cleansing, scrubbing, gel massage, pack and moisturiser, five steps होते हैं क्लीन अप में। सारे फाइव स्टेप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी और ये सारे जो भी मैं स्टेप्स करूंगी ये सारे घर के नुस्खों से करूंगी। बहुत ही इजी है। सो इंस्टेंट ग्लो अगर आप चेहरे पर पाना चाहते हैं, सो विदाउट डिले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
सो, सबसे पहला स्टेप हम करेंगे क्लीनिंग अपने फेस की, अपनी स्किन से डर्ट व पोल्यूशन को हटाएंगे। उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं ले रही हूँ काउ मिल्क, कच्चा दूध। तो फ्रेंड्स कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो एक नेचुरल क्लींजर का काम करता है। यह हमारी स्किन से डर्ट व पोल्यूशन को हटाता है और साथ ही हमारे डेड स्किन सेल्स को भी रिमूव करता है। और आपने करना क्या है, जस्ट आपने कॉटन लेनी है और कच्चे दूध में आपने इसे अच्छी तरह से डिप करना है। सो, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको करके दिखाऊंगी। सो फ्रेंड्स कोई भी फेशियल करने से पहले आप अच्छी तरह से अपने हेयर्स को बांध लीजिए ताकि आपके हेयर्स पे फेशियल ना लगे और पूरे अच्छी तरह से फेस पर जो आप फेशियल कर रहे हैं वो लग जाए। सो, सबसे पहले यहाँ मैं वाइप्स की मदद से अपने मेकअप को रिमूव कर रही हूँ। जो भी नॉर्मल मेकअप करा होता है उसको रिमूव कर रही हूँ और उसके बाद आ, मैं कॉटन की मदद से अपने फेस को क्लींस कर रही हूँ कच्चे दूध से। सो, यह स्टेप आपने फाइव टू सिक्स टाइम्स करना है और उसके बाद दो मिनट के बाद ही आपने इसे अच्छी तरह से वाइप्स की मदद से रिमूव कर लेना है। सो, यहाँ पे मैं वाइप्स की मदद से इसको अच्छी तरह से रिमूव कर रही हूँ और उसके बाद आते हैं स्क्रबिंग पे। सो, यहाँ पे मैं टमाटर से स्क्रबिंग कर रही हूँ। सो, घर पे आप स्क्रबर कैसे बना सकते हैं, चलिए ये भी आपको दिखा देती हूँ। सो, सबसे पहले यहाँ पे मैंने ली है half teaspoon sugar. So friends sugar एक एक्सीलेंट स्क्रबर है, है आपकी स्किन की डर्ट व पोल्यूशन को रिमूव करने के लिए। सो, शुगर यानी चीनी के बाद आपने इस्तेमाल करना है आधा नींबू। सो फ्रेंड्स नींबू आपकी स्किन को नेचुरली लाइटन व ब्राइटन बनाता है, टैनिंग को रिमूव करता है और यह नेचुरल स्क्रबर माना गया है आपकी स्किन के लिए। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने नींबू और चीनी को मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से आपने इसे मिलाना है और उसके बाद आपने टमाटर का रस डालना है। टमाटर हमारी स्किन को सूदिंग इफ़ेक्ट देता है। टमाटर में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो अगेन एक नेचुरली जेंटली स्क्रबर है हमारी स्किन के लिए। आपके पोर्स को ओपन करता है और साथ ही आपके डर्ट व पोल्यूशन को भी रिमूव करता है, क्लींस करता है आपकी स्किन को और आपके पोर्स को ओपन करके आपके जो ब्लैक हेड्स होते हैं, वाइट हेड्स होते हैं, उनको सॉफ्टन बनाता है ताकि आपकी आ, बाद में आप इसे ईजिली रिमूव कर पाएँ और यह आपके साथ ही ब्लड सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव करता है। सो, आपने इसी तरह से जेंटली इसकी मसाज करनी है फाइव मिनट्स तक। सो, मैं आ, उसी टमाटर के जो इसका रस निकाला था उसको फेंका नहीं है, उसी से अच्छी तरह उसको डिप करके आ, उससे अपने फेस की मसाज करी है और फाइव मिनट्स तक मसाज करने के बाद मैंने इसे आ, एक वाइप्स की मदद से चाहे तो आ, चाहे तो आप इसी तरह से स्पॉन्ज की मदद से इसे रिमूव कर लीजिए। आपने फेस को धोना नहीं है, जस्ट आपने इसे रिमूव करना है। सो, आप देख सकते हैं मेरी स्किन काफ़ी ब्राइटन अप लग रही है एक स्क्रबिंग करने के बाद ही। अभी तो और स्टेप बाकी हैं। सो, अब कर लेते हैं स्टीमिंग। सो steam भी आप ज़रूर लीजिए, चाहे हॉट चाहे कोल्ड स्टीम ज़रूर लीजिए। यहाँ पे मैं हॉट स्टीम ले रही हूँ और हॉट स्टीम लेने के बाद जो आपके ब्लैक हेड्स ओपन अप हो गए थे स्क्रब से, सो आपने इसे एक स्पिन की मदद से इसे रिमूव कर लेना है। यह पिन आपको अगेन मार्केट में मिल जाएगी। सो, ऐसे ही रिमूव करने के बाद आप करते हैं जेल मसाज। सो जेल मसाज आपने कैसे करनी है, आपने एलोवेरा जेल लेना है अपने पाम पे और साथ में आपने इसमें मिक्स करना है विटामिन ई का एक कैप्सूल। फ्रेंड्स, विटामिन ई में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपकी अगेंस्ट सन टैनिंग को रिमूव करती हैं और यह दोनों ही एलोवेरा जेल और विटामिन ई आपकी स्किन को लाइटन व ब्राइटन बनाते हैं, शाइनियर बनाते हैं। यह दोनों ही आपके डार्क सर्कल्स, पैचेस को रिमूव करते हैं और साथ ही आपको एजिंग की समस्या से भी दूर रखते हैं। फ्रेंड्स, यह आपकी स्किन से स्कार्स व एक्ने को भी रिमूव करते हैं। सो फ्रेंड्स, जेल मसाज भी ज़रूर कीजिए। अगर आप जेल मसाज नहीं करते हैं स्क्रब के बाद सीधा पैक लगाते हैं, सो ऐसा मत कीजिए, आप जेल मसाज भी ज़रूर कीजिए। काफ़ी अच्छा स्टेप है, इससे आपकी स्किन लाइटन बनती है। सो, अब मैंने यहाँ पैक बनाना शुरू करा है। सो फ्रेंड्स, पैक में मैंने यहाँ सबसे पहले यूज़ करा है बेसन। बेसन अगेन आपकी एक्ने स्कार्स को ट्रीट करता है। बेसन सदियों से यूज़ होता आ रहा है। इसमें जिंक पाया जाता है जो आपको ब्राइटन अप करता है आपकी स्किन को। और साथ ही इसमें हल्दी मिलाने से आपकी एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, तो आपकी स्किन से पिंपल्स एक्ने की समस्या दूर होती है, स्किन डलनेस दूर होती है, फ्लॉलेस बनती है। और साथ में मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ आधा चम्मच शहद। शहद आपकी स्किन को एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र देता है और साथ ही आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है और अगेन लाइटन व ब्राइटन भी बनाता है। और अगेन इसके बाद मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ हाफ लेमन। लेमन में अगेन विटामिन सी होता है जो आपकी स्किन टोन को सुधारता है और साथ ही आपके डार्क स्पॉट्स को भी रिमूव करता है। और इनका एक पेस्ट बनाने के लिए यहाँ पे आप नॉर्मल वाटर भी ले सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पे मैं गुलाब जल ले रही हूँ क्योंकि गुलाब जल आपकी त्वचा को साफ़ करता है, स्किन की गंदगी को दूर करता है। सो, आपने इसका एक अच्छा सा पैक बना लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे बनाया है। आप इनमें से कोई भी इंग्रेडिएंट्स मिस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी एक दो इंग्रेडिएंट से भी इस पैक को बना सकते हैं। तो इस पैक को मैं अपनी फिंगर्स की मदद से अच्छी तरह पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इस पैक को आपने टेन मिनट्स तक रखना है और टेन मिनट्स के बाद जब ये ड्राई हो जाए तो आपने इस तरह से इसकी मसाज करनी है, अच्छी तरह से आपने इसे रिमूव करना है। और फ्रेंड्स, इस पैक की मदद से आप अपने अनवांटेड हेयर्स से भी छुटकारा पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा पैक है, आप इसे भी इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। सो आप देख सकते हैं मेरी स्किन में कितनी ब्राइटनेस आई है, काफ़ी लाइटन अप हो गई है। सो फ्रेंड्स, उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र के तौर पे एलोवेरा जेल ही अप्लाई कर रही हूँ। मुझे एलोवेरा जेल पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, मेरी स्किन को नेचुरली हाइड्रेट करता है और मॉइस्चराइज़ करता है। सो, बस यही थे एक नॉर्मल स्टेप आपके घर पर फेशियल करने के। सो, कैसे लगे आपको ये मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा।
सो गाइस, कैसा लगा मेरा यह आपको आज का घर का नुस्खा, जिसमें आप, मैंने आपको बताया कि क्लीन अप आप घर पे कैसे कर सकते हैं और आपने मेरे चेहरे पे एक इंस्टेंट ग्लो भी देख लिया है कि किस तरह का ग्लो आता है। बहुत ही ईजी स्टेप्स हैं, आप आसानी से घर पे कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर नहीं जाइएगा। मैं मिलूंगी आपसे नई वीडियो में। Till then good bye और टेक केयर।